हेलो एंड वेलकम दोस्तों। तो फ्रेंड्स, पिछले वीडियो में मैंने आपको बताया था आपके एग्ज़ाम फॉर्म के बारे में। जी हाँ दोस्तों, तो फ्रेंड्स यदि आप फर्स्ट ईयर, सेकेंड ईयर या फिर फाइनल ईयर के स्टूडेंट हैं तो फ्रेंड्स आप लोग के एग्ज़ाम फॉर्म डलना स्टार्ट हो चुके हैं। और फ्रेंड्स एग्ज़ाम फॉर्म कब से कब तक डलना स्टार्ट होंगे, कितनी वगैरह फीस इसमें लगने वाली है, तो फिर फ्रेंड्स पूरी इन्फॉर्मेशन के साथ मैंने एक वीडियो बना रखा है और वीडियो के ठीक नीचे आपको उसकी लिंक मिल जाएगी, आप है जो उस वीडियो को जरूर देख लीजिए। तो फ्रेंड्स आज की इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूं कि आपके एग्ज़ाम फॉर्म के साथ कौन-कौन से डॉक्यूमेंट्स लगने वाले हैं। जी हाँ दोस्तों, तो फ्रेंड्स यदि आप एग्ज़ाम फॉर्म कॉलेज में सबमिट करते हो तो कॉलेज वाले आपसे कौन-कौन से डॉक्यूमेंट्स मांगते हैं। तो फ्रेंड्स चाहे आप रेगुलर हो चाहे प्राइवेट, बिल्कुल इस वीडियो को पूरा जरूर देख लीजिए। दोनों के लिए आपके एग्ज़ाम फॉर्म के साथ कौन-कौन से डॉक्यूमेंट्स लगने वाले हैं पूरी इन्फॉर्मेशन के साथ मैं आपको बताने वाला हूं। तो फ्रेंड्स यदि आप नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए, क्योंकि दोस्तों मैं बी यू की हर अपडेट को सबसे पहले देता हूं। तो चलिए दोस्तों वीडियो को स्टार्ट करते हैं।
यदि आप चाहते हो कि बी यू के हर अपडेट आपसे ना हो मिस, तो दोस्तों चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए हर अपडेट पाने के लिए।
तो फ्रेंड्स जैसा कि आप सभी लोग देख पा रहे हो दोस्तों, ये है जो 23 जनवरी 2020 का अपडेट है। तो फ्रेंड्स यहाँ पे लिखा है प्रथम वर्ष के छात्रों हेतु अति आवश्यक सूचना। तो फ्रेंड्स चाहे आप फर्स्ट ईयर में हो, सेकेंड ईयर में या फिर फाइनल ईयर, सभी के लिए बिल्कुल यही सूचना आपको देखने को मिल जाएगी। तो फ्रेंड्स यहाँ पे लिखा है प्राय ये देखा गया है कि छात्र परीक्षा फीस भरने के बाद ऑनलाइन परीक्षा फॉर्म नहीं भरते, जिससे वहाँ परीक्षा में नहीं बैठ पाते हैं। तो फ्रेंड्स यहाँ पे लिखा है आपको सबसे पहले परीक्षा की फीस कॉलेज में सबमिट करना है, इसके बाद ऑनलाइन आपको परीक्षा फॉर्म भरना है। तो फ्रेंड्स ऑनलाइन परीक्षा फॉर्म कहाँ भरना है इसकी जानकारी मैं आपको दूंगा, बिल्कुल इसमें सब लिखा है। अब आगे वो चल के दिखाता हूँ मैं आपको क्या लिखा है। समस्त रेगुलर या प्राइवेट छात्रों को सूचित किया जाता है कि परीक्षा फीस जमा करने के बाद निर्धारित स्थान पर जाकर ऑनलाइन परीक्षा फॉर्म आवश्यक रूप से भरना छात्र की जिम्मेदारी है। अगर वह ऐसा नहीं करता है तो परीक्षा में नहीं बैठ सकेगा, जिसके लिए छात्र स्वयं जिम्मेदार होगा। तो फ्रेंड्स बिल्कुल इसमें क्लियर लिखा है कि आपको जो फीस जमा करना है, परीक्षा फीस आपके कॉलेज में ही, और दोस्तों कॉलेज वालों ने ही एक निर्धारित स्थान रखा है, चाहे वो कियोस्क हो या फिर कोई सही, आपको कॉलेज से इन्फॉर्मेशन मिल जाएगी कि हमको एज एग्जाम फॉर्म कहाँ से भरना है। बिल्कुल यहाँ पे आप लिखा है कि फीस जमा करने के बाद निर्धारित स्थान पर जाकर ऑनलाइन परीक्षा फॉर्म आवश्यक रूप से भरना छात्र की जिम्मेदारी है। तो आपको पहले फीस जमा करना है, इसके बाद ऑनलाइन आपको क्या करना है, परीक्षा का फॉर्म डालना है। चलिए आपको फॉर्म डालने के बाद कौन-कौन से डॉक्यूमेंट्स आपको कॉलेज में सबमिट करना है इसकी सूचना भी यहाँ पे मैं आपको दिखा देता हूँ। तो फ्रेंड्स यदि आप रेगुलर स्टूडेंट हैं तो आपको टेंथ की मार्कशीट, ट्वेल्थ की मार्कशीट, प्रवेश रसीद की छाया प्रति और परीक्षा फीस की मूल प्रति, अगर मैं शिक्षा में अंतराल होने पर गैप सर्टिफिकेट। तो फ्रेंड्स यदि आपको गैप सर्टिफिकेट भी लगता है तो आपको लगाना पड़ेगा। यदि आपने एक साल का गैप लिया है, दो साल का जितना भी आपने गैप लिया है। फ्रेंड्स यहाँ पे एक पॉइंट और लिखा है, मध्य प्रदेश एमपी बोर्ड और सीबीएसई बोर्ड के अलावा अन्य बोर्ड के छात्रों से बरकतउल्ला विश्वविद्यालय का पात्रता प्रमाण पत्र होना अनिवार्य है। एमपी बोर्ड या फिर अन्य सीबीएसई बोर्ड के अलावा ये दो बोर्ड है, इससे कोई आपको दिक्कत नहीं है। अगर इसके अलावा भी कोई अन्य बोर्ड से आप हैं तो आपको क्या है, पात्रता प्रमाण पत्र होना अनिवार्य है। चलिए आगे मैं आपको दिखा देता हूँ। और फ्रेंड्स यहाँ पे लिखा गया है प्राइवेट छात्रों के लिए टेंथ की मार्कशीट, ट्वेल्थ की मार्कशीट, परीक्षा फीस की मूल प्रति, अगर मैं शिक्षा में अंतर होने पर गैप सर्टिफिकेट, आपको गैप सर्टिफिकेट लगाना है। एमपी बोर्ड और सीबीएसई बोर्ड के अलावा यदि अन्य बोर्ड से आप हो तो आपको क्या करना है, पात्रता प्रमाण पत्र यहाँ पर लगाना कंपलसरी है। तो फ्रेंड्स इस प्रकार आपको मैंने पूरे डॉक्यूमेंट्स के नाम बता दिए कि आपको है जो एग्जाम फॉर्म के साथ कौन-कौन से डॉक्यूमेंट्स लगने वाले हैं। तो फ्रेंड्स आप लोगों ने, मैंने अभी डाला था कम्युनिटी पे, तो मैंने उसमें बताया था कि आप लोग कौन-कौन लोग चाहते हैं कि आप आपकी एग्ज़ाम फ़ीस खुद आपके मोबाइल फ़ोन से भर सकें। तो फ्रेंड्स ऐसा कुछ अभी कोई अपडेट नहीं है और फ्रेंड्स ये अर्ली एग्जामिनेशन वालों के लिए तो बिल्कुल भी नहीं है। मैंने इसमें काफ़ी ट्राई कर लिया, फिर भी मैं इस पर प्रोसेसिंग और कर रहा हूँ जिससे मैं आपके लिए वीडियो बना सकूँ कि आप अपनी एग्ज़ाम फ़ीस खुद भर सकते हैं। तो बिल्कुल आई होप कि आपको वीडियो पसंद आएगा और वीडियो पसंद आया तो लाइक कीजिए, अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर कीजिए और हाँ, यदि आप नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए। तो चलिए दोस्तों, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। धन्यवाद।